प्रदेश में प्रत्येक पात्र व्यक्ति को खाद्य सुरक्षा प्रदान करने के लिए सरकार पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है। खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री रमेश मीणा ने इसको लेकर बयान जारी किया है। इस दौरान मंत्री रमेश मीणा ने कहा कि दुनिया भर के देशों की सरकारें अपने नागरिकों को खाद्य सुरक्षा के उद्देश्य को पूरा करने के पुरजोर तरीके से कार्य कर रही है और इसी दिशा में मुख्यमंत्री Ashok Gaholt के नेतृत्व में प्रदेश में कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए, उस उद्देश्य को लेकर विभाग निरंतर कार्य भी कर रहा है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में विश्व की बड़ी आबादी कोरोना महामारी से प्रभावित है, ऐसे में आमजन को खाद्य सुरक्षा प्रदान किया जाना अधिक आवश्यक है। इसी के साथ प्रदेश की जनता को खाद्य सुरक्षा प्रदान किए जाने के लिए कोरोना काल में राज्य सरकार ने निःशुल्क गेहूं का वितरण किया है। इस पर सरकार ने 114 करोड़ रुपए का भार भी वहन किया। मंत्री मीणा ने बताया कि प्रदेश में आमजन को कोरोना काल में खाद्य सुरक्षा के लिए सामान्य दिवसों से तीन गुना गेहूं का उठाव कर दोगुना गेहूं का वितरण कर राहत प्रदान की गई है और साथ ही में खाद्य वस्तुओं में मिलावट को रोकने के लिए भी मुख्यमंत्री Ashok Gaholt केंद्र सरकार से सख्त कानून बनाने की मांग लगातार कर रही है।